जिस भावी ने अपनी ननत के लिए सबी ट्रोलर्स को मूँ तोर जवाब दिया ननत का होसला बढ़ाने के लिए बिग बॉस के घर में गई इतना ही नहीं ननत को हर टास्क में जितवाने के लिए बिकास गुपता से लड़ी बलकि हर उस सक्स से लड़ी जिसने ननत पर उंगली उठाई अब वही भावी ननत के लिए दुश्मन मन गई है जी हाँ हम बाद बिक बॉस 13 की कंटेंस्टेंट आर्ती सिंग और उनकी भावी कश्मीरा शाह की कर रहे है बिक बॉस जाते जाते इनके रिष्टे में बड़ी दूरी बना कर जा रहा है आर्ती का सपोर्ट करने वाली भावी यानि कश्मीरा शाह के सेहने की शक्ती अब खत्म हो चुकी है क्योंकि उनके इतने सपोर्ट के बाद भी आर्ती का कोई एहसान नहीं दिख रहा है आर्ती और कश्मीरा की लड़ाई की वज़ा बिक बॉस के प्रेस कॉनफरेंस टास्क रहा है जिसमें आर्ती से पूछा गया कि वो बिक बॉस के विनर बढने के लिए कॉनफिडेंस क्यों नहीं है आर्ती ने जवाब दिया कि वो घर का पहला वच्चा थी जिसका पोस्टर चीची मामा गोविंदा के साथ छपा था उन्होंने पहले काम करना शुरू किया लेकिन उसके बाब जूद भी उनके भाई कृष्णा और कजिन रागनी को जादा नाम मिला इस लिए उनका कॉन्फिडेंट कम होता चला गया आर्ती ने आगे कहा भाई कृष्णा आभिशेक उन्हें भरोसा दिलवाने के लिए बिग बॉस भी आये इसके बाद उनका confidence तो आया, लेकिन इस वीच आरती ने कश्मीरा का कहीं भी नाम नहीं लिया, तो ऐसे में कश्मीरा का नराज होना भी जायज है, ऐसा लग रहा है कि बिग बॉस से निकलने के बाद इनके रिष्टे में जरूर मन मुटाओ आएगा है, और अगर ऐसा रहा तो कृष्णा अभिशेक के लिए भी मुश्किल बन जाएगी, तो आप आरती और कश्मीरा के लिए क्या कहना चाहते हैं, कमेंट में जरूर बताएं, मिलम न्यूज रिपोर्ट